और हमेशा हमारे लोगों की कंपनी ये रहेगी। दूसरी ऐसी इंडस्ट्री Jute Industry. दोस्तों Jute Industry यानी दुनिया की सबसे ओल्डेस्ट इंडस्ट्री जूट की अगर किसी देश में तो भारत में। अभी तक सबसे बड़ी जूट की इंडस्ट्री किसी देश में तो भारत में है। इनफैक्ट सबसे ज्यादा जो रॉ जूट का रॉ मटेरियल तैयार होता है, जूट का निर्माण होता है, वो भारत में होता है। लेकिन एक्सपोर्टर में हम दूसरे स्थान पे हैं। लेकिन इस जूट के वजह से 40 लाख किसान इसके ऊपर निर्भर है, इस काम करते हैं, इनको आमदनी मिलती है। और लगभग 1,40,000 लोग खेतों में काम करते हैं, तो उनको खेतों से रोजगार मिलता है, एम्प्लॉयमेंट मिलती है। लेकिन इसके ऊपर काम करने वाले, इसके ऊपर मैन्युफैक्चरिंग जो अलग अलग प्रोडक्ट्स होते हैं, वो अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट 2,40,000 लोग आज इसमें काम करते हैं। अभी इस इंडस्ट्री की क्या, क्या इश्यूज है? अभी ये इंडस्ट्री भी उतनी डेवलप नहीं हो रही जितनी होनी चाहिए। आज पूरे देश में कुल मिलाकर 93 मिल है। सबसे ज्यादा वेस्ट बंगाल में है, बाद में उड़ीसा में है, आजू बाजू के इलाके में है। और इसमें प्रॉब्लम क्या है, तो इशू वही है जो कॉटन में है, जो बाकी के इंडस्ट्री में। एक तो मॉडर्नाइजेशन नहीं है जो होना चाहिए, प्रोडक्ट डाइवर्सिफिकेशन। अभी हमको अंदाजा ही नहीं है कि ये जूट कहां कहां इस्तेमाल होता है। इनफैक्ट जब ये पढ़ाई करने के बाद मुझे पता चला कि ये जूट कितने सारे सेक्टर्स में, कितने सारे जगह में ये प्लास्टिक को, रबर को रिप्लेस कर सकता है। आज जो सस्टेनेबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी चाहिए पूरी दुनिया को, प्लास्टिक को रिप्लेसमेंट चाहिए, रबर को रिप्लेसमेंट चाहिए, अब कितनी सारी जगह पे जूट काम कर सकता है। लेकिन आज हमारे जो टेक्नोलॉजी है वो आउटडेटेड है, टेक्नोलॉजी बेहतर चाहिए, प्रोडक्ट क्वालिटी रिलायबल नहीं है, कोई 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 ब्रांड ही नहीं जो काम कर रहा है। अगर एमसीएल जैसा ब्रांड इसमें आएगा, एमसीएल जैसा कंपनी कोई काम करेगी तो एक रिलायबिलिटी होती है, हाँ एमसीएल है तो वो क्वालिटी की गारंटी है। ऐसी कोई ब्रांड नहीं है, लैक नहीं है, सपोर्ट सिस्टम नहीं है। तो यही हमको करना है। और दोस्तों मैं समझता हूं कि जूट पूरी दुनिया में 70% जो, जो भी पूरी दुनिया के जूट प्रोडक्शन है, 70% भारत बनाते हैं, हम बनाते हैं। और इस जूट को लेके आपको अंदाजा ही नहीं है कितने सारे एमईपी, कितने सारे MCL sustainable product, MCL eco friendly product हम बना सकते हैं और पूरी दुनिया में बेच सकते हैं। इतनी जरूरत है इसे जूट। अभी मैं आपको बोलता हूं इंडिया के पोजीशन। अभी देखिए, एक तरफ आप देखेंगे तो जूट का जो उत्पादन वो कम होता जा रहा है। पिछले साल की तुलना में इस साल में लगभग 3 लाख टन जूट कम हुआ है। लेकिन उसी पीरियड में पिछले साल से कंपैरिजन में इस साल में देखेंगे तो जूट एक्सपोर्ट करके जो पैसा मिला है वो 100 मिलियन से ज्यादा है। 100 मिलियन यानी ऑलमोस्ट 820 करोड़ रुपए।
और ऐसा कैसा हो सकता है कि जूट का उत्पादन कम हो रहा है, लेकिन वहाँ आप पैसा ज़्यादा कमा रहे पैसा ज़्यादा कमा रहे और कम कम माल बेच के पैसा ज़्यादा कमा रहे इसका मतलब इस, ये जो प्रोडक्ट है, इसकी दुनिया को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, दुनिया ज़्यादा पैसा दे रही है इस चीज़ को। लेकिन वो शायद किसानों को नहीं मिल रहा है, इसलिए किसान उसका ज़्यादा उत्पादन नहीं कर रहे। शायद वो बीच वाले जो व्यापारी है, जो ट्रेडर है, उनको वो ज़्यादा पैसा कमा रहे हमें यही परिस्थिति तो बदलनी है। आज इस जूट को लेके अगर आप देखोगे तो इतने सारे प्रोडक्ट्स बन सकते हैं। हम जूट के बारे में जब भी सोचते हैं तो हमें सिर्फ़ वो थैली नज़र आती है, लेकिन ऐसा नहीं है। दोस्तों, jute is a great product in coming days जो हम डेवलप कर सकते हैं। इनफैक्ट आज के तारीख में बहुत ज़्यादा पैकेजिंग इंडस्ट्री बढ़ रही है। बहुत सारी चीज़ें हम ऑनलाइन ऑर्डर कर रहे हैं और ऑनलाइन ऑर्डर करने की वजह से स्टोर के बजाय गोदाम बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, गोदामों में माल जा रहे हैं। आप देखोगे कि आपके हर शहर के बाहर अभी गोदाम बढ़ रहे हैं। आप ऑनलाइन ऑर्डर करते हो तो वो चीज़ आपको घर आती है और इसके लिए पैकेजिंग इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन गई है। और इस पैकेजिंग को जो ऑप्शन है, आज की तारीख में क्या इस्तेमाल करते हैं? रबर, प्लास्टिक, थर्माकोल, इस सबको रिप्लेस कर सकता है जूट। पूरी दुनिया में जूट बहुत ज़्यादा एक आने वाला एक प्रॉमिसिंग प्रोडक्ट होने वाला है दोस्तों। इनफैक्ट मैं तो कहता हूँ आने वाले दिनों में ये जूट गोल्डन फाइबर होने वाला है और ये गोल्डन फाइबर ये सबसे बड़ा बिज़नेस डेवलप करेगा एमसीएल। मेरी आपसे विनती है कि चलो इस पे काम करते हैं। जो भी लोग हमारे उड़ीसा में रहते हैं, आसाम में काम करते हैं, वो वेस्ट बंगाल में काम करते हैं, मैं उनसे विनती करता हूँ कि हमारे ये जो 93 फैक्ट्रीज है, चलिए एक फैक्ट्री से बात करते हैं और उसके साथ काम करने के लिए शुरुआत करते हैं। अगर मिली तो हंड्रेड परसेंट फैक्ट्री लेते हैं, नहीं तो उनके साथ मिलकर काम करते हैं। कहीं ना कहीं तो डेमो प्रोजेक्ट से शुरू करते हैं ना। अभी एम कोल अभी पंद्रह प्रोजेक्ट हमने किए और eighty eighty five ninety project अभी आ रहे हैं। तो वैसे डेमो प्रोजेक्ट की शुरुआत जूट के प्रोजेक्ट के किसी एक कंपनी के साथ, फैक्ट्री के साथ इमीडिएटली करते हैं और फिर उसमें कई सारे प्रोडक्ट, जैसे हमने केमकोल की शुरुआत की, बाद में अभी एमकोल एम एमसीएल कुकिंग सिस्टम हम लोग डेवलप कर रहे हैं, वैसे कई सारे प्रोडक्ट डेवलप कर सकते हैं। और दोस्तों पूरी दुनिया में एक एकदम मोनोपोली करने का ये ये अपॉर्चुनिटी है हमारे किसानों के लिए, हमारे लोगों के लिए, और मिलकर इसे करते हैं। आप सभी अभी इस जूट के प्रोडक्ट के ऊपर भी काम शुरुआत कीजिए।